Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम आर्य समाज के बारे में बात करेंगे। आर्य समाज जिनके संस्थापक थे स्वामी दयानंद जी। स्वामी दयानंद जी ने समाज में फैली हुई बुराइयों को ख़त्म करने के लिए और लोगों को एक नई दिशा दिखाने के लिए आर्य समाज की स्थापना की थी। उनका जन्म 1824 में हुआ था और उनके बचपन का नाम था मूलशंकर। उनके पिताजी का नाम था अम्बा शंकर और माताजी का नाम था अमृता बेन। कई दुखदायक घटनाओं के कारण उनके जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा था जब उनकी प्रिय बहन और उनके चाचा का देहांत हो गया था। इन दुखदायक घटनाओं से उसके जीवन पर काफ़ी प्रभाव हुआ। मूल शंकर जी ने सत्य की खोज करने का निश्चय किया। मूल शंकर ने मथुरा के स्वामी विरजानंद जी को अपना गुरु बनाया, उनसे वेदों के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। अब मूल शंकर स्वामी दयानंद के नाम से प्रसिद्ध हुए जब उन्होंने स्वामी विरजानंद जी से विरजानंद जी को अपना गुरु बनाया और उनसे वेदों के बारे में ज्ञान प्राप्त किया, तो अब उनका नाम मूल शंकर से स्वामी दयानंद प्रसिद्ध हो गया। स्वामी दयानंद जी ने 1875 में बम्बई में आर्य समाज की स्थापना की थी। इसी वर्ष उन्होंने अपने विचारों से संबंधित एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था सत्यार्थ प्रकाश। बाद में जो स्वामी दयानंद जी ने पहले तो मुंबई में जो आर्य समाज की स्थापना की, बाद में पंजाब और लाहौर में इन्होंने आर्य समाज की एक शाखा खोली। अब ऐसा कहा जाता है कि 1883 में अजमेर में किसी ने उन्हें गुस्से में आकर ईर्ष्या से विष दिया था, इसलिए इनकी मृत्यु हो गई थी। अब जब आर्य समाज की स्थापना हुई तब दशा हमें बतानी है कि उस समय कैसी दशा थी हिंदू समाज की। धार्मिक स्थिति में उनकी दशा थी कि उस समय हिंदू समाज में चारों ओर एक गहरा अंधकार छाया हुआ था। लोग वेदों में बताए गए सत्य को भूल चुके थे। वे कि ईश्वर के स्थान पर कई देवी देवताओं की पूजा करने लग गए थे। इसके अतिरिक्त कई लोग तो अंधविश्वासों के इतने शिकार थे कि वे सच्चाई को भूल गए थे। निम्न जाति के हिंदुओं के लिए मंदिरों के दरवाजे बंद हो गए थे। उन्हें वेदों को पढ़ने की भी अनुमति नहीं दी जाती थी उन्हें। उन्होंने कई हिंदुओं को लालच देकर ईसाई धर्म में भी सम्मिलित किया जाने लगा था उस समय। अब जो हम सामाजिक स्थिति की बात करें तो उस समय जाति प्रथा, छूत छात का बोलबाला था।
उस समय समाज न केवल चार मुख्य जातियों में बटा हुआ था, लेकिन कई अन्य जातियों में भी, कई उपजातियों में भी बटा, बट गया था। अब बटा हुआ समाज एकजुट तो हो नहीं सकता। ये जातियाँ, उपजातियाँ एक दूसरे से घृणा करती थी। समाज की निम्न जातियों को, यानी जो नीची जातियाँ थी, उन्हें कई प्रकार के उन पर अत्याचार किए जाते थे। अब जब आम लोगों पर, जब लोगों पर इतने अत्याचार होंगे तो उस समय उस समय के समाज की स्त्रियों की स्थिति तो और भी दयनीय हो जाएगी, और भी दयनीय स्थिति थी उनकी। अब जब स्वामी दयानंद जी ने आर्य समाज की स्थापना की तो उन्होंने कुछ नियम बनाए। उनके नियमों को उन्होंने, जो उन्होंने कुछ नियम बनाए, वे नियम ऐसे हैं कि पहला नियम उन्होंने कहा कि सच्चा ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है। प्रत्येक व्यक्ति को सच्चे ईश्वर का ज्ञान होना चाहिए। उन्हें ये पता होना चाहिए कि ईश्वर सर्वशक्तिमान, निराकार, सर्वव्यापक, दयावान है, अमर है, वे सृष्टि की रचना करने वाला है। वेदों में सच्चा ज्ञान दिया गया है, इसलिए हमें वेदों की ओर ध्यान देना चाहिए। प्रत्येक कार्य को, सत्य को ग्रहण करना चाहिए, झूठ का त्याग करना चाहिए, सोच समझ कर कार्य करने चाहिए, गलत कार्यों से, गलत कामों से दूर रहना चाहिए, विश्व के कल्याण के बारे में सोचना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को अपना भाई समझना चाहिए, एक दूसरे से सहानुभूति रखनी चाहिए, अपनी प्रगति की ओर जाना चाहिए, अज्ञानता का नाश होना चाहिए, ज्ञान में जो उनकी वृद्धि होनी चाहिए। अब प्रत्येक व्यक्ति को इन नियमों का पालन करना होगा। स्वामी दयानंद जी ने कहा था कि जो आर्य समाज के इन दस नियमों का पालन करेंगे, इन नियमों का पालन करें, करेंगे, वो एक अच्छे नागरिक बन जाएँगे। एक अच्छा नागरिक ही दूसरे को अच्छा नागरिक बना सकता है। अब उनके इतने प्रयासों से आर्य समाज को कई सफलताएँ प्राप्त हुई। अब ये सफलताएँ उनकी राजनीति क्षेत्र में भी थी, सामाजिक, शिक्षा और धार्मिक क्षेत्र में भी थी। अब धार्मिक क्षेत्र में उनको जो सफलताएँ मिली, उन्होंने एक ईश्वर की एकता पर बल दिया। उन्होंने ईश्वर को सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापक बताया। उन्होंने मूर्ति पूजा का जोरदार खंडन किया। समाज में ब्राह्मणों के प्रभाव का विरोध किया। उन्होंने जातियों में जो लोग बट गए थे उनको ख़त्म किया। उन्होंने हिंदू धर्म में पवित्रता लाने के लिए लोगों को पुनः वेदों की ओर जाना चाहिए ऐसा ज्ञान दिया। अब उन्होंने सामाजिक क्षेत्र में जो उनकी सफलताएँ थी वो सबसे पहले तो ये थी कि उन्होंने इस बात पर बल दिया कि समाज में स्त्रियों को उचित स्थान मिलना चाहिए। उन्होंने बाल विवाह का विरोध किया, वे विधवा विवाह के पक्ष में थे। उन्होंने विधवा स्त्रियों के लिए आश्रम खोले। आर्य समाज ने समाज में सती प्रथा, दहेज प्रथा को समाप्त करने पर बल दिया। स्त्रियों में जागृति लाने के लिए उन्हें शिक्षा की और प्रेरित किया।
समाज में प्रचलित जाति प्रथा का खंडन किया। हरिजनों की दशा सुधारने के लिए उन्होंने कई कार्य किए। इसलिए हमें कह सकते हैं कि उन्होंने सामाजिक क्षेत्र में कई सफलताएँ प्राप्त की। अब उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में भी काफ़ी सफलताएँ प्राप्त की। स्वामी दयानंद जी ने संस्कृत, वैदिक शिक्षा के साथ साथ पश्चिमी शिक्षा के भी वे पक्ष में थे। उन्होंने आर्य समाज ने देश के विभिन्न भागों में, कई भागों में डीएवी स्कूल और डीएवी कॉलेजों की स्थापना की। सबसे पहला स्कूल 1886 लाहौर में खोला गया और सबसे पहला कॉलेज 1889 में खोला गया। इससे शिक्षा के का प्रसार हो गया। शिक्षा के क्षेत्र में उन्हें काफ़ी सफलताएँ प्राप्त हुई। अब राजनीतिक क्षेत्र में स्वामी दयानंद जी ने भारतवासियों में राष्ट्रीय स्वाभिमान उत्पन्न करने के लिए प्रयास किए कि लोगों में राष्ट्र के प्रति स्वाभिमान उत्पन्न हो। उन्होंने स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया, बार बार उन्होंने स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया और ये नारा लगाया कि भारत भारतवासियों के लिए है। इसलिए हम कह सकते हैं कि स्वामी दयानंद जी ने अपने जीवन काल में जब आर्य समाज की स्थापना की, उस समय उन्होंने जो समाज में धार्मिक तौर पर, सामाजिक तौर पर, आर्थिक तौर पर, राजनीतिक क्षेत्र पर जो बुराइयाँ थी उन्हें समाप्त करने के लिए उन्होंने जब आर्य समाज की स्थापना की तो उन, उन्हें काफ़ी सफलताएँ मिली। उन्होंने कुछ लोगों को ऐसे नियम बताए जिन नियमों पर चलकर उन्हें काफ़ी सफलताएँ मिली, भले ही वो धार्मिक, सामाजिक, शिक्षा या राजनीतिक क्षेत्र में हो। अब उन्होंने उनके बाद लाला हंसराज, लाला लाजपत राय, पंडित गुरुदत्त ने उनके कार्य को संभाला। उनके जाने के बाद भी इस समाज ने काफ़ी उन्नति की और लोगों की भलाई के लिए कई काम किए। Thank you.